गैस हम अमारे डेली लाइप में ऐसे ही सेंटेंस का बहुत यूज़ करते हैं जो हम पर हम कहते हैं कि मुझे मुझे वहाँ जाने के लिए मजबूर मत करो मैं तुम्हें ऐसा करने के लिए मजबूर नहीं करूँगा क्यों उसे बात करने के लिए मज़बूर कर रहे हो इस परकर की sentence को हम English में कैसे कहेंगे इसके लिए कौन से ट्रक्शिर की use करेंगे आसके इस वीडियों में हम सिखने बाले इस परकर की sentence को इंग्लिस में कहने के लिए आपको पहले use कर दिने ये subject इसके बाब helping work, helping work के बाद आपको यूज कर देनी एक compel, compel के बाद object noun या फिर pronoun, इसके बाद infinity form यानी two plus work की first form और last में other words, मैं आपको और एक चीज़ क्लियर को दूँ, यहां पर जो compel आप देख रहे हैं, यह मैंबर बे जो की tense के according change भी हो सकती है, जैसे की compels, compelled, compelling यह सब, चलिए कुछ examples लते हैं तक कि आपको यह structure और व्यत से समझ में आ जाए, हमारा पहला example है, बीमारी ने उसे बिस्तर पर रहने के लिए मजबूर कर दिया, illness compelled him to stay in bed, क्या बो तुम्हें पेसे देने के लिए मजबूर करता है, does he compelled you to give him money, मुझे वहाँ जाने के लिए मजबूर मत करो, don't compel me to go there, don't compel me to go there, मैं तुम्हें ऐसा करने के लिए मजबूर नहीं करूँगा, I will not compel you to do it, I will not compel you to do it, क्यों उसे उनसे बात करने के लिए मजबूर कर रहे हो, एक अच्छा नेता लोगों को उसे बोट देने के लिए मजबूर कर देता है, a good leader compels people to vote for him, a good leader compels people to vote for him,